नमस्कार, आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल शिक्षा सबको में। हम लोग NIOS की माध्यमिक कक्षा यानी हाई स्कूल का अर्थशास्त्र विषय पढ़ रहे हैं। तो इस विषय के अंतर्गत हम लोग मॉड्यूल छः में हैं, जिसका कि शीर्षक है अर्थशास्त्र में आंकड़ों का प्रस्तुतीकरण और विश्लेषण। तो हम लोग इसके अंतिम पाठ पर हैं, जो कि अध्याय अठारह है, जिसके के अंतर्गत हम लोग आंकड़ों के विश्लेषण की बात कर रहे हैं। और पिछले दो वीडियोस में हमने एक में व्यक्तिगत श्रृंखला में samantar madhya निकालना सीखा था और दूसरे में विच्छिन्न श्रृंखला में samantar madhya निकालना सीखा था। ठीक है, तो आज हम लोग देखेंगे कि अविच्छिन्न श्रृंखला में किस प्रकार से samantar madhya की गणना की जाती है। तो ये वीडियो प्रारंभ करने से पहले मैं आप लोगों को साथ अपना व्हाट्सएप नंबर शेयर करते हैं। हम लोग, जो हमारे शिक्षा सबको का व्हाट्सएप नंबर है seven eight nine five eight six zero seven five seven. तो आप लोग अपनी किसी भी जो आपको प्रॉब्लम है, कोई भी पढ़ाई से संबंधित समस्या है, तो आप हम लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर पर। और साथ ही आप लोग हमारे इस वीडियो को और हमारे इस चैनल को अपने ऐसे लोगों, दोस्तों के साथ, ऐसे परिचितों के साथ जरूर शेयर करें जो कि किसी भी हिंदी माध्यम के बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हों। तो आइए प्रारंभ करते हैं। हम लोग अध्याय अठारह पढ़ रहे हैं, आंकड़ों का विश्लेषण। तो इसके अंतर्गत जो हमने पिछला जो वीडियो था उसमें हमने विच्छिन्न श्रृंखला में samantar madhya की गणना करना सीखा था। तो विच्छिन्न विच्छिन्न श्रृंखला में हमने दो प्रकार से देखा था, एक तो प्रत्यक्ष विधि का उपयोग किया था और एक अप्रत्यक्ष यानी कि लघु विधि का उपयोग किया था। तो प्रत्यक्ष विधि और लघु विधि में ये अंतर था कि जो प्रत्यक्ष विधि थी उसमें हमको थोड़ा ज़्यादा गणनाएं करनी पड़ती थी, थोड़ा थोड़ा बड़ी बड़ी गणनाएं करनी पड़ती थी, जबकि लघु विधि में हम वही samantar madhya छोटी गणनाओं के माध्यम से निकाल लेते थे। ठीक है, तो लघु विधि में हम क्या करते थे, हम विचलन निकालते थे। क्या निकालते थे? विचलन, जिसको कि हम dx लिख रहे थे। ठीक है ना, dx क्या होता था? dx होता था जो x, जो एक चर है, जो वेरिएबल है, उसकी जो वैल्यूज हैं उसको हम एक काल्पित माध्य, जो कि a जिसको हम मानते थे, उसको घटा के काल्पित माध्य से जो चर है उसका विचलन देख लेते थे, कितना ऊपर नीचे वो उससे है। तो इस प्रकार हम dx निकालते थे और dx की सहायता से फिर हम samantar madhya निकालते थे। तो हमको गणना थोड़ी कम करनी पड़ती थी। ठीक है, कैलकुलेशंस कम, हल्की, थोड़ी छोटी हो जाती थी, क्योंकि हम जो x है उसकी वैल्यू को कम कर दे रहे थे। कितना कम कर दे रहे थे, उसमें से विचलन घटा दे रहे थे। ठीक है ना, जो एक कल्पित माध्य वो घटा दे रहे थे और केवल विचलन ले रहे थे। ठीक है ना, कितना डिफरेंस है उसके अंदर। आज हम जानेंगे कि अविच्छिन्न श्रृंखला में samantar madhya की गणना कैसे की जाती है। तो इसके लिए हम लोग तीन सूत्रों का उपयोग करेंगे, जो कि जो तीन विधियाँ हैं, वो पहली विधि है प्रत्यक्ष विधि, जो सिंपल जो उसमें है विच्छिन्न श्रृंखला के केस में थी, वही अविच्छिन्न श्रृंखला के केस में भी वही फार्मूला होता है, जिसका की वैल्यू होती है एक्स बार, यानी कि samantar madhya होता है sigma F D X divide by N. ठीक है, और इस, इसी प्रकार से जो अगली है वो है लघु विधि। लघु विधि में यहाँ दो तरीके होते हैं, एक होता है बिना पद विचलन के, और इसका जो फॉर्मूला होता है वो सेम उसी की तरह होता है जैसा कि विच्छिन्न श्रृंखला के केस में था, X bar equal to A plus sigma F D X divide by N. यहाँ एक्स के केस में थोड़ा सा एक अंतर ये होता है क्योंकि आपको पता है जो अविच्छिन्न श्रृंखला होती है वो एक रेंज उसके अंदर दी दी हुई होती है, जो एक्स होती है, ठीक है ना। तो उसकी एक्स की वैल्यूज रेंज के फॉर्म में दी होती है, जैसे जीरो से दस दे देंगे, ठीक है ना, दस से बीस दे देंगे। तो इस प्रकार से जो रेंज होती है इसका सबसे पहले आपको मिडिल टर्म निकालना पड़ता है, बीच का पद, मध्य पद निकालना होता है। तो मध्य पद निकालना आसान होता है, दस में आप शून्य जोड़िए, मतलब जो निचली जो सीमा है उसमें ऊपरी सीमा को जोड़िए और उनको दो से भाग कर दीजिए, मतलब ये निकल जाएगा जीरो प्लस टेन और डिवाइडेड बाई टू। तो जब जीरो और दस को आप जोड़ेंगे तो दस बनेगा और दस को आप दो से भाग देंगे तो बन जाएगा पाँच, ठीक है। तो उसका जो मध्य पद आ जाएगा वो पाँच आ जाएगा। तो यहाँ x की वैल्यू इस प्रकार से आप निकालेंगे। तो बिना पद विचलन के लघु विधि में x bar equal to A plus sigma F D X divide by N, ठीक है ना। और ऐसे ही पद विचलन के साथ लघु विधि में क्या होता है, इसमें पद के जो विचलन है वो भी निकाला जाता है। तो इसमें क्या होता है, इसमें होता है एक सी यानी कि एक कॉमन फैक्टर इसमें ले लिया जाता है अलग से, एक वो भी एज्यूम करेंगे। इसमें आप दो चीज़ें एज्यूम करते हैं, दो चीज़ें आपको लेनी पड़ती हैं, एक तो ए जो कि काल्पनिक माध्य होता है वो इसमें भी होता है, यहाँ एक सी जो एक्स्ट्रा है इसको बोलते हैं कॉमन फैक्टर। इसकी मदद से हम क्या करते हैं, इसकी मदद से हम कैलकुलेशंस को और छोटा कर देते हैं। किस प्रकार से छोटा कर देते हैं मैं आपको आगे समझाऊंगा। तो यहाँ जो dx है वो है x माइनस ए, जो कि दोनों लघु विधियों में उपयोग में लाया जाता है dx, और जो dx डैश है जो कि पद विचलन के साथ लघु विधि में उपयोग में लाया जाता है वो होता है dx बाई सी। तो उसमें dx में आप c से भाग देकर dx डैश निकालते हैं, ठीक है। तो आइए अब हम लोग एक उदाहरण देख लेते हैं जो आपकी किताब में एक सॉल्व एग्जाम्पल दे रखा है। तो इसमें विद्यार्थियों के अंक दे रखे हैं और विद्यार्थियों की संख्या दे रखी है। तो तेईस विद्यार्थी ऐसे हैं जो कि जिनके की अंक जीरो से दस के बीच हैं, ठीक है ना। और तेईस ही विद्यार्थी ऐसे हैं जिनके की अंक साठ से सत्तर अंक के बीच में हैं। तो आप सबसे पहला जो चरण करेंगे उसमें आप ये जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, ये जो सारी के सारी जो सीमाएं दे रखी हैं इनके आप मध्य पद निकाल लेंगे। तो मैंने अभी बताया था जीरो से दस वाले का मध्य पद कितना होगा, दस धन शून्य, और उसको भाग दे देंगे दो से, तो ये आ जाएगा पाँच। ऐसे ही दस धन बीस, उसको दो से भाग देंगे तो तीस को आप दो से भाग देंगे तो आएगा पंद्रह, ठीक है ना। तो ऐसे ही आप सारे मध्यपद निकाल लेंगे, पाँच, पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस, पचपन और पैंसठ, ठीक है।
सबसे पहले हम करेंगे प्रत्यक्ष विधि से। तो प्रत्यक्ष विधि का सिंपल फार्मूला होता है, वही होता है जो विच्छिन्न श्रृंखला के केस में होता है, X bar equal to sigma F X divide by N. तो आप क्या करेंगे, एक्स आपको दिया हुआ है, वो रेंज में दे रखा है, सीमा में दे रखा है, तो आप उसकी मदद से जो मैंने आपको बताया पाँच पंद्रह ये ये कैलकुलेट कर लेंगे। तो ये यहाँ पर लिख लेंगे, ये होगा नया X, I one plus I two divide by two. I one क्या है, जो निचली सीमा है वो, आई टू क्या है, जो ऊपरी सीमा है। तो जीरो धन दस डिवाइड बाई दो इस केस में आ जाएगा पाँच। ऐसे ही तीस और चालीस वाले केस में कितना आ जाएगा, पैंतीस, तीस धन चालीस डिवाइड बाई दो तो आ गया पैंतीस, ठीक है। और इनके आगे लिख लेंगे इनकी आवृत्तियां, यानी कि एफ की वैल्यू। तो आवृत्ति दे रखी है ये सारी की सारी, तेईस, सत्ताईस, चालीस, एक सौ बीस, ठीक है। तो ये सारी आपने जो जो कॉरेस्पॉन्डिंग मतलब जो रिलेटेड हैं, जैसे ये x की वैल्यू है पाँच, तो इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो कितनी है, तेईस। तो ये सब आपने लिख ली। अब आप कर लेंगे एफ एक्स। तो एफ एक्स कैसे निकलेगा, तेईस की गुणा पाँच से करेंगे तो आ जाएगा एक सौ पंद्रह। ऐसी सारे आप एफ एक्स निकाल लेंगे और सबको निकालने के बाद फ्रीक्वेंसी को सबको जोड़ लेंगे तो ये बन जाएगा एन और ये क्या बन जाएगा, सिग्मा एफ एक्स, ठीक है ना। एक सिग्मा एफ एक्स आ जाएगा और एक एन आ जाएगा, बस। अब आप इन दोनों को भाग दे दीजिए, सिग्मा एफ एक्स को एन से भाग दे देंगे, सिग्मा एफ एक्स है दस हज़ार पाँच सौ और एन है तीन सौ, जब भाग देंगे तो आ जाएगा पैंतीस। तो इसका samantar madhya कितना आया, पैंतीस, ठीक है। तो जो आंकड़े दिए थे इनका samantar madhya है पैंतीस। अब हम देखते हैं लघु विधि से। लघु पदी, लघु विधि कौन सी है, लघु विधि में भी पहली विधि जो है बिना पद विचलन के, ठीक है ना। इसमें सी का उपयोग नहीं करेंगे, इसमें खाली ए का उपयोग करेंगे। ए क्या है, काल्पित माध्य है। जो दूसरी विधि है उसमें ए और सी दोनों हमको मानने पड़ते हैं। तो यहाँ x bar equal to A plus sigma F D X divide by N, ये इसका फॉर्मूला होता है। डी एक्स क्या होता है, मैंने आपको बताया था, डी एक्स होता है x minus A bar, A x minus A होता है डी एक्स। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप एक्स लिख लेंगे, एक्स के भी आप मध्य मूल्य लिख लेंगे, I one plus I two divide by two, जैसे पिछला अभी प्रत्यक्ष विधि में हमने देखा था। तो शून्य से दस के बीच जो है वो हो जाएगा पाँच, ऐसे ही पचास से साठ के लिए हो जाएगा पचपन। तो ये सारे आप एक एक करके लिख लेंगे, इनके सामने इनकी आवृत्तियां लिख लेंगे, ठीक है। और अब आप क्या करेंगे, अब आपने ए जो है, ए आपने इसमें माना है पच्चीस, ये लिखा हुआ ना ए बराबर पच्चीस। तो अब आप क्या करेंगे, एक एक करके dx निकालेंगे। तो dx क्या है, dx बराबर है x माइनस ए। तो x कितना है पाँच और a कितना हमने माना है पच्चीस। तो पाँच में से अगर आप पच्चीस घटाएंगे तो ऋणात्मक बीस आएगा, ठीक है ना, माइनस बीस, तो निगेटिव ट्वेंटी आ गया। अब है पंद्रह में से पच्चीस घटा लीजिए, ऐसे ही ऐसे ही पच्चीस में से पच्चीस घटा लीजिए, शून्य आएगा, ठीक है ना। तो ये जो ए है ये अपनी सुविधा से आप मान सकते हैं, आप इसको बीस भी मान सकते थे, इसको तीस भी मान सकते थे, आपने इसको पच्चीस माना है जो किताब में आपको एग्जाम्पल दे रखा है। तो ऐसे ही आप पैंसठ में से जब पच्चीस घटाएंगे तो चालीस आएगा। तो ये आ गया आपका dx। अब आपको क्या निकालना है, एफ डी एक्स, ठीक है ना। तो एफ डी एक्स क्या हो जाएगा, एफ है फ्रीक्वेंसी तेईस और डी एक्स है कितना, माइनस बीस। जब तेईस और माइनस बीस के आप गुणा करेंगे तो आ जाएगा माइनस के चार सौ साठ। ऐसे ही सत्ताईस और दस की करेंगे तो दो सौ सत्तर, लेकिन चिन्ह क्या लगेगा, माइनस, ठीक है ना, निगेटिव है तो निगेटिव ही ये भी रहेगा। यहाँ चालीस में शून्य की गुणा करेंगे तो शून्य हो जाएगा। ऐसे ही ये सारे आप गुणा करते चलेंगे और सिग्मा जो एफ डी एक्स है वो निकाल लेंगे, इन सबको जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा सिग्मा एफ डी एक्स, मतलब ये वाली जो क्वांटिटी है आपको मिल जाएगी। ये है कितनी, तीन हज़ार। और एन क्या होती है, एन होती है सारे आवृत्तियों का योग, ये है एन, ठीक है ना। तो यहाँ ये एन है, ठीक है, ये एन हो गई और वो हो गई सिग्मा एफ डी एक्स, ए आपको पता है, तो आप इस फॉर्मूले में रख देंगे सारी वैल्यूज को, तो ये हो जाएगा ए है पच्चीस और F sigma F D X है तीन हज़ार और ये है तीन सौ, ठीक है ना। तो ये आ जाएगा पच्चीस प्लस तीन हज़ार बटे तीन सौ, तो पच्चीस और तीन हज़ार में तीन सौ से भाग देंगे तो दस आएगा, तो पच्चीस और दस कितना हो गया, पैंतीस। तो ये आ गया आपका samantar madhya कितना, पैंतीस। और यही आपने देखा होगा प्रत्यक्ष विधि में भी इतना ही samantar madhya आया था, ठीक है। अब हम करेंगे पद विचलन के साथ लघु विधि के माध्यम से उसी सवाल को सॉल्व, ठीक है। तो इसमें क्या फॉर्मूला लगता है, इसमें लगता है X bar equal to A plus sigma F D X dash, यहाँ एफ डी एक्स डैश है, ठीक है, डिवाइड बाई एन, एन आपको पता है आवृत्तियों का योग, और सी क्या है, कॉमन फैक्टर, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको दो चीजें माननी पड़ती हैं, एक तो सी और एक ए, ठीक है। अब हम प्रारंभ करते हैं। तो इसमें आपने देखा है एक्स वही आपको लिखनी है, सारी वैल्यूज लिख देनी है, एक्स का मध्य मूल्य लिख देना है, जो मध्य मूल्य कैसे निकालेंगे, शून्य में दस जोड़ेंगे और उसको दो से भाग दे देंगे तो आ गया पाँच। I one plus I two divide by two, I one plus I two divide by two, तो I one है कितना दस, आई टू है बीस, दस और बीस हो गए तीस, तीस में दो से भाग देंगे तो आ जाएगा पंद्रह। तो इस तरीके से आप मध्य मूल्य निकाल लिया, इसके सामने इसकी आवृत्तियां लिख दी, ठीक है। और फिर आपने निकाल लिया डी एक्स। डी एक्स कैसे निकालेंगे, ए है पच्चीस, यहाँ पे भी ए क्या माना है आपने पच्चीस, मैंने बताया था आपको उसमें दो चीज़ें आपको माननी पड़ेंगी, एक तो ए और एक सी। सी माना गया है यहाँ पर दस और ए माना गया है पच्चीस, ये आपको खुद मानना है, खुद एज्यूम करना है, ठीक है। तो अब इसके माध्यम से आप डी एक्स निकालेंगे, जैसे कि आपने पद विचलन के बिना वाली लघु विधि में किया था, पाँच में से आप पच्चीस घटाइए माइनस बीस आएगा, ऐसे ही लास्ट पैंसठ में से पच्चीस घटाइए तो चालीस आएगा, ठीक है। ये निकाल लेंगे, यहाँ फ्रीक्वेंसी को भी जोड़ते हुए चलेंगे, इससे एन निकल जाएगा आपका, ठीक है ना। एन क्या होता है, आवृत्तियों का योग यानी कि फ्रीक्वेंसी का समेशन। इसी के साथ साथ अब आप निकालेंगे डी एक्स डैश। तो डी एक्स डैश क्या होता है, बहुत सिंपल है, जो डी एक्स निकला है उसमें आप जो सी जो हमने कॉमन फैक्टर माना है उससे भाग दे दीजिए, तो क्या होगा वो वो निकल आएगा आपका डी एक्स डैश। तो आपने दिया तो ये निकल गया माइनस टू, ये हो गया माइनस वन, ये हो गया वन, दस में दस से भाग देंगे वन, ठीक है ना। इस प्रकार से ये निकल आया। अब आप निकाल लेंगे एफ डी एक्स, मतलब दो में तेईस से गुणा कर दीजिए तो ये हो गया छियालीस माइनस का, क्योंकि माइनस का टू था, ठीक है। इसी प्रकार से आप जो लास्ट है चार में तेईस से गुणा करेंगे तो आ जाएगा बयानवे, ठीक है ना। फिर आप एफ डी एक्स डैश को सबको जोड़ लेंगे, वो आ जाएगा तीन सौ। ये वैल्यू आ गई एफ डी एक्स डैश की जोड़ने की, और ये आ गई एन जो आपको पता है ए और सी आपने मान रखे हैं। इस फॉर्मूले में आप इनकी वैल्यूज रख दीजिए, ये हो जाएगा पच्चीस, ए है पच्चीस, ये है तीन सौ बटे तीन सौ, एफ डी एक्स भी तीन सौ आया था और एन भी तीन सौ है, तो ये हो जाएगा तीन सौ बटा तीन सौ यानी कि एक, एक गुणा दस कितना हो गया दस, तो पच्चीस सौ दस कितना हो गया पैंतीस, ठीक है। तो ये आ गया आंसर, सेम आंसर आपको मिलेगा सारी विधियों से, ठीक है। अब हम देख लेते हैं एक करके इसे प्रत्यक्ष विधि और लघु विधि में क्या अंतर होता है, कितना फर्क पड़ता है कैलकुलेशंस का। तो यहाँ आप देख रहे हैं यह है प्रत्यक्ष विधि की कैलकुलेशन जो अभी हमने की थी, वही सेम मैंने यहाँ पे टेबल्स कॉपी करी हैं। तो आप जब देखेंगे इसको गौर से तो आप देख रहे हैं ये समेशन कितना इसका एडिशन आ रहा है दस हज़ार पाँच सौ, और ये देख रहे हैं एक सौ पंद्रह से लेके ये लगभग लगभग बयालीस सौ तक भी इसमें वैल्यूज आपको मिलेंगी, मतलब बहुत बड़ी गणनाएं हैं। जब आप 120 की गुणा 35 से करने जाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा कैलकुलेशंस आपको करनी पड़ेंगी। वहीं जब आप लघु विधि के माध्यम से करेंगे इसको तो आपको जो सबसे बड़ी संख्या मिल रही है वो केवल 1200 मिल रही है, ठीक है ना, 1200 मिल रही है। और जो आपको समेशन मिल रहा है, कुल टोटल मिल रहा है, वो केवल 3000 मिल रहा है, बल्कि यहाँ मिल रहा था 10500। तो आप देख सकते हैं कितना आपको काम बचा है, ठीक है ना। कहाँ आपको 2500 तक कैलकुलेट करना पड़ता, केवल 3000 कैलकुलेट करना पड़ रहा है, ठीक है। तो ये लघु विधि आपका जो गणना है वो कम करती है। ऐसी लघु विधि में जो दो विधियां हैं उनकी भी अगर आप तुलना करके देखेंगे तो ये पद विचलन के बिना है, जो जो, जो रेड कलर से आ रहा है, जो ग्रीन कलर से आ रहा है वो पद विचलन के साथ। तो यहाँ पर भी आप देख पाएंगे कि पूरा पूरा दस का दस गुना का फर्क पड़ रहा है। यहाँ आपका जो वैल्यू आ रही है तीन हज़ार आ रही है टोटल, ये आ रही है केवल तीन सौ, ठीक है ना। और आप देख पा रहे हो यहाँ बारह सौ तक जो मैक्सिमम जा रहा है आपका गणनाएं, यहाँ केवल एक सौ बीस पे सिमट जा रही है, ठीक है ना। ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि आपने सी से भाग दे दिया था, जो कॉमन फैक्टर था उससे आपने भाग दे दिया, तो ये सारी चीज़ें एकदम से कम हो गई। यहाँ ये बीस दस दस बीस तीस चालीस है, यहाँ केवल दो एक दो तीन चार है, तो कितना फर्क पड़ा, ठीक है ना। तो सिर्फ यही अंतर है प्रत्यक्ष विधि और लघु विधि में, और लघु विधि के अंदर भी बिना पद विचलन के साथ और पद विचलन के साथ की क्रियाओं में, ठीक है। तो अब हम एक जो पुराना एक एग्जाम्पल है वो मैं आपको हाथ से करके दिखाऊंगा, जो कि अप्रैल 2019 में आपके प्रश्न पत्र में आया था। तो इसमें क्या है, इसमें दे रखा है आंकड़ा कि एक कक्षा में साठ छात्रों ने अर्थशास्त्र में निम्नलिखित अंक प्राप्त किए। तो ये पांच ऐसे आंकड़े हैं, जीरो से बीस, बीस से चालीस, चालीस से साठ, साठ से अस्सी और अस्सी से सौ, और छात्रों की संख्या उसके साथ दे रखी है जो कि एफ होगी, ठीक है ना। तो यहाँ ये एफ होगी और ये एक्स होगा, ठीक है ना। एक्स को भी आप क्या करोगे, पहले मध्य पद निकालोगे, ठीक है। तो एक एक करके आप ये देखते चलिए, जहां आपको नहीं समझ में आएगा आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे हमसे संपर्क कर सकते हैं या फिर इसी वीडियो में कमेंट डाल के भी आप हमसे बात कर सकते हैं। हम निश्चित तौर से आपकी जो क्वेरी होगी, जो भी समस्या होगी इस चैप्टर से संबंधित या अर्थशास्त्र में या किसी भी विषय से संबंधित, वो आपको दूर करेंगे, ठीक है। तो आइए,
तो अब हम एक उदाहरण करेंगे जो कि अविच्छिन्न श्रृंखला का होगा। उस, उसकी अविच्छिन्न श्रृंखला की हम samantar madhya निकालेंगे। ये जो प्रश्न है जो मैं कर रहा हूँ ये अप्रैल 2019 में आपके पेपर में, परीक्षा पत्र में आया था। तो आइए इसको करके देखते हैं। तो इसमें क्या दिया है, इसमें आपको एक समूह दिया है, मतलब जो जिसको कि आवर्ती बंटन बोलते हैं वो दिया हुआ है। एक्स के टर्म में जीरो से बीस, ऐसे ही उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो है आठ, ऐसे ही कई सारे पाँच इसमें कुल मिला के पद दिए गए हैं। जीरो से बीस, बीस से चालीस, चालीस से साठ, साठ से अस्सी और अस्सी से सौ, ये एक्स की वैल्यू है। ऐसे ही जो फ्रीक्वेंसी है उसकी वैल्यू दी हुई है आठ, पंद्रह, बीस, पंद्रह और दो। तो इसको हम लोग सबसे पहले प्रत्यक्ष विधि से करेंगे और फिर अप्रत्यक्ष विधि से करेंगे। तो जो प्रत्यक्ष विधि है उसके केस में इसका जो फॉर्मूला है वो क्या होता है, X bar is equal to, इसमें जो इसका जो फॉर्मूला है वो है X bar equal to sigma F X divide by N, ठीक है ना। तो ये है प्रत्यक्ष विधि का जो फॉर्मूला है वो सिंपल है, जो कि पहले भी हम इसको यूज कर चुके हैं। तो अब इसमें कैसे इसको करना होगा, तो आपको सबसे पहले x की वैल्यू लिखनी होगी, एक टेबल बनानी होगी। उसके बाद जो x की वैल्यू है वो लिखने के बाद आप फ्रीक्वेंसी लिख लेंगे, जो आवृत्ति है उसका वैल्यू लिख लेंगे। इसके बाद आप x की वैल्यू लिखेंगे और वो होगी मध्य पद, मतलब आपको पता है कि ये एक, एक समूह के रूप में दिया होता है, ठीक है। जो x की वैल्यू है एक समूह के रूप में दी है, तो आपको उसका मध्य पद निकालना पड़ेगा। इसके बाद आपको मध्य पद निकालने के बाद फिर आप सीधे सीधे उस मध्य पद को f से गुणा कर देंगे और एफ एक्स निकाल लेंगे, ठीक है। तो ये चार चीज़ें आपको उसमें, इसमें केवल आपको एफ एक्स निकालना है और x निकालना है, ठीक है, मध्य पद निकालना है। तो x आपको दिया हुआ है, x सबसे पहले क्या दिया हुआ है, जो x दिया हुआ है वो शुरू हो रहा है जीरो से बीस, बीस से चालीस, चालीस से साठ, साठ से अस्सी और अस्सी से सौ, ठीक है। और f कितना दिया हुआ है आपको, f दिया हुआ है आठ, पंद्रह, बीस, पंद्रह और दो, ठीक है। और जो x का मध्य पद है वो कैसे निकलेगा, वो निकलेगा I one plus I two divide by two करके। मतलब ये है I one, जो जीरो है वो I one है और आई टू है बीस, तो ज़ीरो प्लस बीस, zero plus twenty divide by two, ठीक है ना। ये अगर आप करेंगे तो आपको मध्यपद मिल जाएगा। तो ज़ीरो धन बीस हो गया बीस, उसको दो से भाग देंगे तो वो हो गया दस। ऐसे बीस और चालीस हो गया साठ, साठ को दो से भाग देंगे तो हो गया तीस, चालीस और साठ सौ, सौ को दो से भाग देंगे तो हो गया पचास, साठ और अस्सी एक सौ चालीस, इसको भी दो से भाग देंगे तो सत्तर हो गया, ठीक है ना। इसी प्रकार से जो अगला पद आ जाएगा वो आ जाएगा नब्बे, ठीक है। और आप साथ साथ एक काम कर लें, एन निकाल लें। एन की वैल्यू क्या होती है, फ्रीक्वेंसी का सम, जो सारी फ्रीक्वेंसी इनको जोड़ लेंगे तो एन आ जाएगा, जो कि जिसकी वैल्यू आएगी करीब साठ, ठीक है। अब आप निकाल लेंगे एफ एक्स, आठ गुणा दस हो गया अस्सी, ये हो गया साढ़े चार सौ, ये हो गया एक हज़ार, ठीक है ना, पचास गुणा बीस, ये हो गया कितना एक हज़ार पचास, ये हो गया कितना एक सौ अस्सी, ठीक है ना। तो इन सारे टर्म्स को आप जोड़ लेंगे तो वो हो जाएगा सिग्मा एफ एक्स, ये कितना आ जाएगा दो हज़ार सात सौ साठ, ठीक है, दो हज़ार सात सौ साठ आ गया। तो आपका जो एक्स बार है, यानी कि जो बंटन, जो मतलब samantar madhya है, वो कितना आ जाएगा sigma F X divide by N. तो सिग्मा एफ एक्स आपको पता है दो हज़ार सात सौ साठ आपका निकला है, डिवाइड बाई साठ आप करेंगे तो आपको जो samantar madhya है उसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी फोर्टी सिक्स। तो यही आपका इसका उत्तर हो जाएगा, या जिसको कि आप आंसर भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा उत्तर आ गया, samantar madhya कितना आ गया छियालीस आ गया, ठीक है। तो ये तो हो गया प्रत्यक्ष विधि से, ठीक है। अब हम इसको करेंगे अप्रत्यक्ष विधि से। अप्रत्यक्ष विधि के भी दो प्रकार होंगे करने के, एक तो होगा विचलन के साथ और दूसरा होगा विचलन के बिना, ठीक है ना, बिना विचलन के और एक बार विचलन के साथ, ठीक है। तो दोनों विधियों से हम करें। तो अब जो अप्रत्यक्ष विधि है, ये लघु विधि है, उसके अंतर्गत अगर हम विचलन के बिना samantar madhya निकालना चाहें तो उसका जो सूत्र है वो है X bar is equal to A, A जो है कल्पित माध्य होता है जिसको कि हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, और sigma F D X divide by N, ये फॉर्मूला है, ठीक है ना। किस ये ये किसके बिना है, विचलन के बिना है, ठीक है ना, बिना विचलन वाला है। ये लघु विधि से हम निकालेंगे तो ये उसका फॉर्मूला है, ठीक है ना। लघु विधि से आपको अगर कैलकुलेट करना है तो उसका फॉर्मूला ये होता है। तो इसको हम कैलकुलेट करते हैं, जो हमारा सवाल है ये अप्रैल 2019 वाला, इसको हम करके देखते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या चाहिए होगा, इस फॉर्मूले को आप देखेंगे तो आपको ए आपको पता है, आप मानेंगे, ऐसे ही एफ डी एक्स ये आपको निकालना पड़ेगा, सिग्मा एफ डी एक्स, और एन आपको पता चल जाएगा, फ्रीक्वेंसी सारी जोड़ लेंगे, सारी आवृत्तियाँ जोड़ लेंगे तो उससे एन आ जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या दिया है, एक्स आपको पता है और एफ आपको पता है, दो चीज़ें आपको ज्ञात हैं जो कि आपको पेपर में दी हुई हैं, जो कि दो, जो कि प्रश्न में दी हुई हैं। आपको एफ पता है और एक्स पता है। आपको एक्स निकालना होगा मध्य पद, क्या निकालना होगा, एक्स मध्य पद निकालना होगा, ठीक है। इसके बाद फिर आपको जो एक्स मध्य पद निकाल लेंगे, ठीक है ना, तो उससे आप क्या, उससे आपको क्या निकालना पड़ेगा, डी एक्स निकालना पड़ेगा। डी एक्स होगा एक्स माइनस ए, जो ए आप कल्पित माध्य मानेंगे उसको एक्स से घटा देंगे तो वो निकल जाएगा आपका डी एक्स, ठीक है। और इसी प्रकार से आप फिर जो डी एक्स है उसमें एक्स से गुणा कर देंगे, एफ से गुणा कर देंगे सॉरी, तो वो हो जाएगा एफ डी एक्स, ठीक है ना। और फिर जो एफ डी एक्स निकालेंगे सबको जोड़ लेंगे तो हो जाएगा सिग्मा एफ डी एक्स, जो कि हमको निकालना है, ठीक है। तो आइए प्रारंभ करते हैं निकालना। तो सबसे पहले आपको पता है जो एक्स है वो कितना दे रखा है, ज़ीरो से बीस, बीस से चालीस, चालीस से साठ, साठ से अस्सी और अस्सी से सौ, ठीक है ना। ये पांच आपको टर्म्स दिए हुए हैं, फ्रीक्वेंसी दी है आठ, पंद्रह, बीस, पंद्रह और दो। तो मध्य पद जैसे पहले उसमें कैलकुलेट किया था, जबकि हमने प्रत्यक्ष विधि से निकाला था, वही उसी तरीके से आप निकालेंगे। ज़ीरो और बीस जोड़ेंगे और उसको दो से भाग दे देंगे तो दस आ जाएगा। ऐसे ही इसमें तीस आ जाएगा, अगले केस में पचास आ जाएगा, सत्तर आ जाएगा और नब्बे आ जाएगा, ठीक है। अब आपको निकालना है डी एक्स। डी एक्स क्या होगा, एक्स माइनस ए। तो आप मान लीजिए, हम मानते हैं कि हम यहाँ पे ए की वैल्यू को मान रहे हैं कितना, ए हम चलिए चालीस ले लेते हैं, ठीक है। ये हमने मोटा मोटा अंदाजा लगाया कि करीब करीब चालीस होगा, तो ए हमने चालीस ले लिया। तो दस में से चालीस घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का तीस, तीस में से चालीस घटाएंगे माइनस का दस, पचास में से चालीस घटाएंगे दस, सत्तर में से चालीस घटाएंगे तीस, नब्बे में से चालीस घटाएंगे तो पचास, ठीक है। तो ये आपको मिल गया डी एक्स। अब आप इस डी एक्स को एफ के साथ गुणा कर दीजिए, eight, eight into minus thirty, आठ की गुणा माइनस तीस से करेंगे तो दो सौ चालीस माइनस का, ऐसे ही पंद्रह की गुणा माइनस दस से करेंगे तो हो जाएगा माइनस एक सौ पचास, ये हो जाएगा दो सौ प्लस ये हो जाएगा साढ़े चार सौ और ये हो जाएगा सौ।
ठीक है ना। अब आप क्या कर लेंगे, आप एक तो एफ को जोड़ लेंगे, ये हो जाएगा एन टोटल जोड़ के, ये बन जाएगा साठ, और ऐसे ही एक यहाँ पे सिग्मा एफ डी एक्स आप कर लेंगे, इन सबको जोड़ लेंगे तो ये सिग्मा एफ डी एक्स हो जाएगा, जिसका कि मान अगर आप जोड़ेंगे तो निकलेगा तीन सौ साठ। तीन सौ साठ कैसे निकलेगा, ये करीब करीब हो जाएगा कितना, तीन सौ नब्बे काहे का माइनस का, और ये जो जोड़ेंगे तो ये तीनों जो टर्म बैठेंगी वो बैठेंगी करीब करीब सात सौ पचास। तो सात सौ पचास में से तीन सौ अगर आप तीन सौ नब्बे घटा देंगे तो तीन सौ साठ आ जाएगा, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको सीधे सीधे फॉर्मूले में ये वैल्यू रख देनी है, ये मान आपको सूत्र में रख देने हैं। तो जो सूत्र है वो क्या है, X bar equal to A plus sigma F D X divide by N, ठीक है। तो आपको पता है ए कितना है, अभी हमने देखा था ए है चालीस प्लस जो हमने ए माना था चालीस है, सिग्मा एफ डी एक्स कितना है तीन सौ साठ डिवाइड बाई एन कितना है साठ। तो इसको अगर आप करेंगे तो ये आ जाएगा चालीस प्लस छः छः छत्तीस, यानी कि करीब करीब छः बार जाएगा, और जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा फोर्टी सिक्स। ये इसका उत्तर हो गया, ठीक है ना, इसको आप आंसर कहेंगे। तो ये आप देखेंगे यही छियालीस जो प्रत्यक्ष विधि थी उससे भी छियालीस निकल रहा था, और अप्रत्यक्ष विधि है उससे भी छियालीस हमारा उत्तर आ रहा है, ठीक है। तो अब हम अप्रत्यक्ष विधि का एक और तरीका देखते हैं। एक और जो तरीका है वो है विचलन के साथ। ये विचलन के बिना था, विचलन के साथ वाला तरीका और देख लेते हैं, उसके बाद हमारा जो ये उत्तर है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब हम करेंगे लघु विधि पद विचलन के साथ, मतलब जो अप्रत्यक्ष विधि है वो पद विचलन के साथ किस केस में, अविच्छिन्न श्रृंखला के केस में, जो हमारा सवाल चल रहा है अप्रैल 2019 वाला, उसी को आगे बढ़ा रहे हैं। तो इस केस में जो हम सूत्र यूज़ करेंगे, इस जो इस विधि में सूत्र यूज़ करेंगे, जो प्रयोग में लाएंगे सूत्र, वो क्या है, X bar is equal to मतलब samantar madhya जो होगा वो होगा A plus sigma F D X bar dash, bar नहीं है डैश है, divide by N into C, ठीक है ना। ई जो सी है यहाँ पे वो सम, समापवर्तक है, ठीक है ना, ये मैं आपको बता चुका हूँ। तो जो एक्स बार निकालना होगा हमको, उसके लिए हमको ए चाहिए होगा, ए हमको मानना पड़ेगा, काल्पित माध्य होगा। हमको sigma F D X bar चाहिए, sigma F D X dash चाहिए होगा, और हमको सी चाहिए होगा, ठीक है, ये हमको मानना पड़ेगा। सी को भी हम मानेंगे और ए को भी हम मानेंगे। तो अब हम प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले हमको टेबल बनानी पड़ेगी, एक्स, सबसे पहले एक्स लिखेंगे, फिर जो एक्स लिखेंगे वो फिर उसके बाद हम एफ लिखेंगे, फिर हम लिखेंगे एक्स का मध्यपद, ठीक है ना, क्योंकि ये जो है ये दो भागों में होता है Data, तो उसको हमको मध्यपद में लिखना पड़ेगा, ठीक है। इसके पश्चात हम मध्यपद के बाद क्या निकालेंगे, फिर हम, हम निकालेंगे डी एक्स, ठीक है ना, डी एक्स निकालेंगे जो कि कितना होगा, एक्स माइनस ए होगा। ये पिछले वाले उदाहरण में भी सेम, सेम यही था। इसके पश्चात जो हम निकालेंगे वो हम निकालेंगे डी एक्स डैश, जो कि होगा कितने के बराबर, जो कि होगा D X divide by C के बराबर। यहाँ पे सी की वैल्यू हमको कुछ माननी पड़ेगी, उससे हमको यहाँ पे डी एक्स को भाग देना होगा और लास्ट में हम डी एक्स बार की गुणा कर देंगे एफ से, तो हमारा निकल जाएगा एफ डी एक्स डैश, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हमको निकालनी है एक एक करके। तो हम यहाँ मान लेते हैं सबसे पहले, सबसे पहले जो हम दो चीज़ें मान रहे हैं वो मान रहे हैं कि ए हमने माना है, ए हम कितना मान लेते हैं, मान लीजिए मोटा मोटा पचास मान लेते हैं, ठीक है ना। तो ए है पचास और सी को हम मान लेते हैं दस, ठीक है। तो अब हमने सी मान लिया है दस और जो, जो ए है वो है पचास। तो यहाँ पे हम डी एक्स डैश जब निकालेंगे तो डी एक्स को हम भाग करेंगे सी से, सी कितना है यानी कि दस से, ठीक है ना, सी यानी कि दस से हम इसको डी एक्स को भाग करेंगे। तो एक्स कितना है, एक्स की वैल्यू है ज़ीरो से बीस से शुरू होती है, बीस से चालीस, ऐसे ही अगली है चालीस से साठ, फिर है साठ से अस्सी और लास्ट में है अस्सी से सौ, ठीक है। और एफ कितना है उसके कॉरस्पॉन्डिंग, उसके जो सापेक्ष जो एक्स है वो आठ, पंद्रह, बीस, पंद्रह और दो है, ठीक है ना। कुछ मैं चीज़ें सही नहीं लिख पा रहा क्योंकि ये थोड़ा हाथ से करने में गलत हो जाना होने का रहता है। अब हम निकालेंगे मध्य पद, तो ज़ीरो और बीस का जो मध्य पद होगा वो होगा दस, बीस और चालीस का मध्य पद तीस होगा। ये मैं कई बार आपको दिखा चुका हूँ, सेम उसी तरीके से आपको कैलकुलेट करना होगा। पचास होगा, अगला होगा सत्तर, अस्सी और सौ का होगा नब्बे, जो उनके बीच का पद है उसको मध्य पद बोलेंगे, ठीक है। अब हम निकालेंगे क्या, डी एक्स। अब डी एक्स निकालने के लिए क्या करेंगे, एक्स माइनस ए, ए माना है हमने पचास, तो एक्स में से ए गया तो कितना, मानी कि दस में से पचास गया तो माइनस का चालीस, ये हो गया माइनस का बीस, पचास में से पचास गया ज़ीरो, सत्तर में से पचास गया बीस, नब्बे में से पचास गया तो चालीस, ठीक है। अब है, अब हम जो दूसरी चीज़ है वो है D X bar. D X bar क्या होगा, D X divided by C, तो सी कितना है दस, डी एक्स है माइनस चालीस, माइनस चालीस को अगर दस से आप भाग देंगे तो माइनस चार आएगा, माइनस बीस को अगर दस से भाग देंगे तो माइनस दो आएगा, ये ज़ीरो आएगा, ये आएगा टू और ये आएगा फोर, ठीक है। अब हमको क्या करना है, अब हमको एफ में इस डी एक्स डैश की उसकी गुणा कर देनी है। तो एफ है आठ, तो आठ गुणा माइनस चार कितना हो गया, माइनस का बत्तीस, पंद्रह दूनी तीस, बीस की गुणा ज़ीरो से ज़ीरो, पंद्रह दूनी तीस, दो चौक आठ। तो ये कुल मिला के ये हो गए माइनस के बत्तीस और तीस माइनस के बासठ और ये है अड़तीस प्लस के। तो जो sigma F D X dash आएगा वो माइनस का आएगा, क्योंकि माइनस की ज़्यादा है संख्या, तो वो आएगा माइनस का चौबीस, ठीक है ना। कितना आया माइनस का चौबीस। ये जो एफ है इससे इसको जोड़ के आप निकाल लीजिए एन, ये आएगा साठ, ठीक है ना। तो आपके पास आ गया sigma F D X dash कितना आ गया माइनस का चौबीस और एन बराबर आ गया साठ। तो अब आप क्या करेंगे, सिंपली वो जो फॉर्मूला है वो लिख लीजिए दोबारा से, उस फॉर्मूले को आप लिख लेंगे divide by N into C. तो ये कितना हो गया, ये हो गया ए, ए कितना हमने माना था, ए माना था हमने पचास plus sigma F D X dash ये है माइनस का चौबीस डिवाइड बाई एन, एन है कितना साठ इंटू सी, सी कितना है दस, ठीक है, हमने माना था दस। तो दस से आप इसका एक शून्य काट दीजिए, ये हो जाएगा छः चौक चौबीस, ये माइनस का चार हो जाएगा, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा पचास और ये हो जाएगा माइनस का चार। तो कितना आंसर आ रहा है फोर्टी सिक्स। आप समझ गए होंगे जो ये आंसर है ये उत्तर है वो वही उत्तर है जो कि दोनों विधियों से जो प्रारंभ की थी, एक तो थी प्रत्यक्ष विधि, उसकी सहायता से भी यही उत्तर आया था, फिर हमने अप्रत्यक्ष विधि की थी बिना विचलन के, ठीक है ना, बिना विचलन के जो की थी उसमें भी छियालीस ही आंसर आया था और विचलन के साथ भी छियालीस ही आंसर इसका आ रहा है, तो उसका आंसर कुल मिला के छियालीस हो गया, ठीक है। ओके।
तो ये हमने देखी सारी विधियाँ। तो अब हम लोग जो samantar madhya होता है उसके प्रयोग में सावधानियाँ क्या-क्या रखनी चाहिए उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहली जो चीज़ है कि साथ जो samantar madhya है वो कोई एक वास्तविक मूल्य नहीं है, वो केवल एक काल्पनिक मूल्य है और आंकड़ों को विश्लेषित करने के लिए इसको उपयोग में लाया जाता है। इसका कोई वास्तविकता नहीं है, ये काल्पनिक मूल्य है केवल, ठीक है ना। तो इसको हम वास्तविक तथ्यों द्वारा व्यक्त नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जैसे हमने कुछ एक एग्जाम्पल देखा था, देखा था कि अगर, अगर परिवारों में बच्चों की संख्या दे रखी थी तो अगर उसका औसत आता है दो दशमलव सात, तो इसका मतलब ये नहीं है कि प्रति जो हर एक परिवार है उसमें करीब करीब दो दशमलव सात बच्चे होंगे, ठीक है ना, क्योंकि दो दशमलव सात बच्चा होना संभव नहीं है, क्योंकि वो पूर्ण संख्या होती है, वो तो या दो तो दो होंगे या फिर तीन होंगे, ठीक है ना। तो उस केस में क्या हो जाएगा, बच्चे उस घर में या तो दो होंगे या फिर तीन होंगे, ठीक है ना। तो कुल मिला के जो बच्चों की संख्या है परिवारों में औसत संख्या दो से तीन के मध्य होगी, ठीक है ना, इस प्रकार से हम कहेंगे। तो ये एक केवल काल्पनिक मूल्य होता है जो कि केवल आंकड़ों के विश्लेषण के उपयोग में लाया जाता है, जो कि एक तरह से जो आंकड़े हैं उनकी केंद्रीय माप को बताता है, ठीक है।
इसी प्रकार से samantar madhya कभी भी गुणात्मक आंकड़ों के रूप में नहीं हो सकता। ठीक है, जैसे ईमानदारी, बहादुरी, निष्ठा और सौंदर्य, जिनको कि आप आंकड़ों की सहायता से या अंकों की सहायता से प्रदर्शित नहीं कर सकते, तो इनका आप samantar madhya भी नहीं निकाल सकते। तो गुणात्मक आंकड़ों का samantar madhya निकालना संभव नहीं है। तो इस प्रकार से ये जो पार्ट है ये समाप्त होता है। हमने देखा कि आंकड़ों का विश्लेषण हम किस तरीके से देख सकते हैं। अभी बहुत बिगिनिंग है, बहुत प्रारंभ वाली चीज़ें आपने सीखी हैं और केवल इतना ही आपके कोर्स में है, इसलिए हम इतना ही पढ़ रहे हैं। samantar madhya जो कई सारी जो सांख्यिकी विधियां उपयोग में लाई जाती हैं उसमें से एक विधि है। आगे की जो विधियां हैं वो आप अपनी अगली कक्षाओं में पढ़ेंगे और हम ही लोग साथ में मिलकर उसको भी करेंगे। ठीक है, तो आपको इस क्लास के लिए केवल इतना ही सीखना था। ठीक है, तो इसके साथ फिर आप एक बार हमारा व्हाट्सएप नंबर नोट कर लीजिए, seven eight nine five eight six zero seven five seven. तो आप लोग अगर हमको इसके माध्यम से अपनी जो प्रतिक्रियाएं हैं, क्या आपको समझ में आया क्या नहीं आया, अगर आप बताएंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। हम लोगों को भी पता चलेगा कि आप लोग कितना इंटरेस्ट ले रहे हैं सब्जेक्ट में। ठीक है ना, सब्जेक्ट थोड़ा सा डिफिकल्ट तो है, लेकिन जब आप इसको एक बार पढ़ने बैठेंगे तो आपको मज़ा आने लगेगा। तो धन्यवाद। इसके साथ फिर आपसे एक बार वही अनुरोध है कि आप लोग अपने साथियों, अपने दोस्तों, ऐसे लोग जो कि किसी भी हिंदी माध्यम के बोर्ड से पढ़ रहे हैं, उनके साथ हमारे इस चैनल को, हमारे वीडियोस को शेयर कीजिए। ठीक है, ओके, धन्यवाद।